नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में gtl infra को डिस्कस करेंगे। एक अच्छी खासी तेजी के बाद, लगभग 40-50% तेजी के बाद स्टॉक में आज 5% के डाउन ट्रेंड दिखे। आखिर ये डाउन ट्रेंड क्यों दिखे? क्या आगे अगेन पॉसिबल है 4 टू 6 का, या ये down trend again lower side लेकर के जाएगा? इसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। आज का वॉल्यूम 42 करोड़ का रिसेंट का हाईएस्ट वॉल्यूम है, क्योंकि 14-20 करोड़ के रेगुलर वॉल्यूम हमने इस स्टॉक में हिस्टोरिकल डाटा को देखेंगे तो देखा 24 crore was the highest volume. आज इस स्टॉक ने मंथली हाई तो बना है, लेकिन एक वॉल्यूम ब्रेकडाउन दिखा। 42 करोड़ के वॉल्यूम के साथ 4.6 करोड़ सेलर और 2 करोड़ बायर, यानी बायर्स अभी भी यहाँ हैं लेकिन सेलर जो है वो काफी डोमिनेंट है। और हमने क्या कहा, ये स्टॉक जो है सेंटिमेंटल ट्रेंड होता है। इस स्टॉक के जो ट्रेंड होते हैं वो सेंटिमेंटल होते हैं, ये सेंटिमेंट से भागता है, ना कि इसके इंडिविजुअल न्यूज के कारण। तो अब ये सेंटिमेंट के कारण जो भागा है, तो बाजार का सेंटिमेंट भी थोड़ा यहाँ पे वीक दिख रहा है, जिसके कारण इस स्टॉक में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिख रही है। डिलीवरी हालांकि बेटर है, टेक्निकल अभी भी स्ट्रांग है, आउट परफॉर्म करा, लेकिन यहाँ हमने आपको क्या कहा, जिस प्रकार से इस कंसोलिडेट के बाद ये ट्रेंड कंटिन्यू करा तो प्रोबेबली है कि इस जोन में प्रॉफिट बुकिंग दिखेगी, लेकिन ये यहीं से एक प्रॉफिट बुकिंग दिखा। मुझे लगता है कि अगर आप ऑलरेडी, ये लेवल बायर्स के लिए बिल्कुल नहीं है, अगर आप ऑलरेडी बायर हैं तो ठीक है, लेकिन अगर फ्रेश बाइंग चाहते हैं तो 180 160 के लेवल का वेट करेंगे। जैसा कि हमने कहा, इस स्टॉक में प्रोबेबिलिटी जो लॉस के हैं वो 100% है। 100% पैसा आपका जीरो हो सकता है, एज लाइक डीएचएफएल और सिंटेक्स, इसीलिए बड़े क्वांटिटी के साथ प्ले नहीं करेंगे। अगर छोटे क्वांटिटी के साथ हैं तो हमने क्या देखा, यहां से जो स्टॉक गिरा, पहला ट्रेंड ये आया, अब ये दूसरा यहां से अगर तोड़ता है तो प्रोबेबली जो है 7 8 और इवन 4, यहां से देखेंगे पहला जो ट्रेंड यहां से आया तो ये यहां से ब्रेकडाउन किया, अब यहां से ब्रेकआउट करेगा तो प्रोबेबली 4 टू 8 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। तो इतना ही कैपिटल आप डिप्लॉय करें जिसके जीरो होने पर भी आपको गम ना हो। बड़े क्वांटिटी बड़े कैपिटल के कारण आपका एक सेवियर लॉस होते दिख सकता है, तो छोटे क्वांटिटी के साथ ही जाएंगे, क्योंकि फंडामेंटली बिल्कुल कंपनी नील है।